नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राजेस और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पीसेज अकैडमी दोस्तों हम लोग की जो सीरीज चल लए है पर्यावाची जो हिंदी में है आरो यारो के लिए तो आज उसी का ये अगला भाग है और देखते हैं इसमें जो क्वेश्चन है और दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं है तो उनसे रिक्वेस्ट है मेरी वो चैनल जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर ले और साथ ही उसके बाद जो बैल आइकन या फिर आप अपने टाइम के अकॉर्डिंग देख सकते हैं और इस क्वेश्चन की जो सॉफ्ट कॉपी है पीडिया फाइल वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं तो ठीक है दोस्तों अब देर न करते हुए शुरू क इस प्रशन का आंसर होगा ठीक है दोस्तों तो पहले आप्शन पढ़ते हैं विकल्प पढ़ते हैं तो विकल्प है ए चंद्रा तप बी है कौमुदी और सी है जयोत्सना और डी है मयंक और दोस्तों ये क्वेश्चन जो है यूपी आरो यारो प्री में 2010 में पूछा जा च तो इस प्रशन का आंसर क्या होगा जो चांदनी का पर्यायवाची सब्द नहीं है तो वो है option D यानि की मयंक मयंक की शब्द जो है वो पर्यायवाची नहीं है किसका नहीं है चांदनी का पर्यायवाची नहीं है तो व्याक्या देख लिएते हैं मयंक शब्द चांदनी का पर्यायवाची है उम्मीद है क्लियर हो गया होगा जो मयंक है वो चांदनी का नहीं चंद्रमा का पर्यायवाची है पतला है चांदनी के इतने पर्याईवाची आपको मिल गए जिसमें की इसमें तीन आप्शन में चांदनी के पर्याईवाची दिये हुए है तो आप इनको अच्छे से ध्यान दे कर सुन लेंगे पढ़ लेंगे तो आपको चांदनी के इतने पर्यायवाची मिल जाएंगे ठीक है चलिए चलते हैं अगले प्रशन पे अगला है निर्म लिखित में से कौन सा सब्द सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है इसमें यही पूछा है पर्यायवाची नहीं है जो पर्यायवाची नहीं है वही इस प्रशन का उत्तर है तो पहले विकल्प देख लेते हैं तो विकल्प A है वीड़ा पाली महाश्वेता और आप्शन C पद्या और आप्शन D भारती और दोस्तों यह प्रशन भी जो है UPROARO के प्री में 2010 में पूछा जा चुका है तो मैं फिर वही कहूंगा ऐसे प्रशनों को बिल्कुल दिहान दे कर पढ़िये तो इस प्रशन का जो आंसर है वो है आप्शन C जो सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है तो वो है आप्शन C यानि पद्या पद्या आप्शन C जो है यह सही है पर्यायवाची सरस्वती का नहीं है पर्यायवाची तो देखते हैं पद्या जो है सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है बलकि लक्षमी का पर्यायवाची है ठीक है दोस्तों यह जो सब्द है वो लक्षमी का बाची है वो देखिए कौन-कौन है भारती, वीणापाडी, महाश्वेता, इला, वागीशा, काणिका, ब्रामी, गिरा, निधात्री, वागेश्वरी, शारदा, इत्यादी जो यह सब्द मैंने बोले हैं, देखे कितने सब्द बोले हैं, एक, दो, ती, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, एक, ग्यारा, एक, ग्यारा सब्द आपको मिल गए पर्याइवाची सब्द किसके, सरस्थी के, तो आप इनको अच्छे से त्यार कर सकते हैं, वै तीन दिये ही हुए हैं, लेकिन मैंने और भी यहां पर मिल गए, आपको ग्यारा सब्द टोटल, तीन के अलावा जो यानी आठ सब्द और मिल गए, जो सरस्थी के पर्याइवाची हैं, तो इनको अच्छे से रट लेंगे, तो इन फ्यूचर में अगर इन ही में से कोई आप्श सब्द है, तो भई क्या है सरस्थी का पर्याइवाची सब्द? सब्द जो है, अगर आपने पिछला भी यह क्वेशन सुना होगा अच्छे से, तो आपको याद हो जाएगा, चलिए मैं ऑप्शन बोलता हूँ, याद होगा, ऑप्शन यह है, पद्या, बी है, धात्री, सी ह कामाक्षी, और डी है कानली का, अब यह प्रशन जो है, यूपी लोवर सब्द सब्द में 2008 में पूछा जा चुका है, तो इसका आंसर क्या होगा, जो पर्याइवाची है, मैंने पिछले में क्वेशन में आपको 11 सब्द बताए थे, तो सरस्थी का इसमें उसी में से एक है, तो इसका जो पर्याइवाची सब्द है, सरस्थी का, इसका आंसर है, आप्शन डी, कानली का, कानली का जो है, वो सरस्थी का पर्याइवाची, जो उपर मैंने 11 बताए हैं टोटल, उसी में से एक ये है कानली का, जो सरस्थी का पर्याइवाची सब्द है, तो इसका आं लहर का पर्यायवाची सब्द नहीं है तो जो भई ये option दिये हुए चार इसमें से एक है जो लहर का पर्यायवाची सब्द नहीं है यानि कि तीन है तो पढ़ते हैं विकल्फम तो option A है वीची, option B, दुकूल, option C, तरंग, option D, हिलोर अच्छा ये दोस्तों जो है, ये UPROE, आरोच प्री में 2010 में पूछा जा चुका है और ये RAS, RTS, में 1989, 1996 में भी पूछा जा चुका है तो इसका आंसर क्या होगा? लहर का पर्यायवाची सब्द नहीं है, जो सब पर्यायवाची सब्द नहीं है, वही इस प्रशन का आंसर है, तो प्रशन आप अच्छे से पढ़िएगा ध्यान से, ठीक है? तो इसका आंसर होगा आप्शन B, आप्शन B जो है लहर का पर्यायवाची सब्द नहीं है, और आप्शन B में क्या दिया हुआ है? दुकूल, दुकूल जो है लहर का पर्यायवाची सब्द नहीं है, बलकि वस्तर का पर्यायवाची है, दुकूल जो है वस्तर का पर्यायव तरंग, विची, हिलोर, तथा उर्मी, इत्यादिल लहर के पर्यायवाची, अब देखें यहाँ पर आपको उर्मी एक नया सब्द मिल गया, जो बहुत से लोग जानते होंगे, बहुत से लोग नहीं जानते होंगे, तो उर्मी जो है, इन तीन आप्शन के राव एक चौथा पर रहा बाची है, तो पहले हम आप्शन पढ़ते हैं, आप्शन ए है राम, आप्शन बी है कृष्ण, ठीक है दोस्तों, आप्शन ए राम हो गया और बी कृष्ण हो गया, और सी है विश्णू और डी है ब्रह्मा, देखें यह भी प्रशन जो है, आरो यारो प्री 2010 में प है, सी में क्या है, विश्णू, विश्णू जो है, आप्शन सी, इसका सही आंसर है, चाब या क्या देख लेते हैं, विसंबर, केसव, गोविंद, नारायन, जनारदन, अच्यूत, चक्रपान, मुकुंद, गरुण ध्वज, लक्ष्मीपती, जलशाई, चतुर्भुज, इ इसमें के अभी जनारदन का पूछा गया है, ठीक है, तो ये विश्णू के पर्यायवाची है, 24 विश्णू मूर्तियों में जनारदन के साथ क्रिश्ण का भी नाम है, विश्णू भी क्रिश्णावतार है, क्रिश्ण को महाभारत में जनारदन कहा गया है, ठीक है दोस्तो प्रश्ण को महाभारत में जनारदन कहा गया है साइद उसी याधार पर लोकसेवायोग के द्वारा उत्तरकुंजी में इस प्रश्ण का उत्तर भी दिया गया था अगला देखते है अगला है 25 नमबर जो है बागीचा का पर्रयावाची सब्द है अब बागीचा का बागीचा का पर्रयावाची सब्द है तो देखते हैं क्या है उससे पहले विकल्प पढ़ लेते हैं तो विकल्प है निर्जन आप्शन A में दिया हुआ है आप्शन B में व्यजन आप्शन C आराम आप्शन D कल्पशाल और ये दोस्तों ये भी जो है UPRO ये प्री 2010 में पूछा जा चुका है तो इसको भी आप द्यान दीजिएगा तो बगीचा का पर्रयावाची सब्द है क्या है वो वो आप्शन C में दिया हुआ है आराम आप्शन C आराम बगीचा का पर्रयावाची सब्द है बगीचा के पर्रयावाची है आराम वाटिका उपवन उद्यान बाग फुलवारी निकुंज इत्यादी ये आपको बगीचा के पर्रयावाची यहां से मिल गए एक तो भई यही ऑप्शन C दिया हुआ था इसके इलावा और आपको मिल गए तो इन्हें आप अच्छे से ध्यान दीजिएगा इस पर ठीक है अगला देखते हैं 26 नंबर जो है विड़ावला पर्रयावाची सब्द है वही किसका है विड़ावला पर्रयावाची सब्द तो पहले देखते हैं उप्शन उप्शन A नक्षत्र का उप्शन B अपसरा का उप्शन C इंद्र का और उप्शन D पत्थर का ये भी देखिए 2010 में पूछा जा चुका है आरो यारो प्री में तो विड़ावला का पर्रयावाची सब्द है इसका आंसर क्या होगा इसका आंसर है आप्शन C इंद्र का आप्शन C में जो दिया हुआ है इंद्र का तो विड़ावला पर्रयावाची सब्द है इंद्र का ठीक है दोस्तों विड़ावला इंद्र का पर्यायवाची सब्द है इसके अतिरिक्त इंद्र के अन्य पर्यायवाची सब्द है जैसे कि कौशिक, देवराज जिश्नू, पुरहूत वज्रधर सक्र, पुरंदर मधवा सचिपती, सुर्पती इत्यादी आपको इंदर के अन्य पर्यावाची जो यहां से मिल गए ये भी आपको याद हो जाएंगे उमीद करता हूँ ये भी आप लोगों ने अच्छे से पढ़ लिया होगा ठीक है चलिए चलते हैं अगले प्रशन पर मार सब्द का पर्यावाची है अब मार सब्द का पर्यावाची क्या है तो देखते हैं नहीं मार सब्द जो पर्यावाची है वो किसका है तो ये देखते हैं तो आप्शन ए है जादू का आप्शन बी सौन का आप्शन सी अधम का आप्शन डी अनंग का ये प्रश्ण भी जो है आरो ये आरो प्रीम दोहजार दसना पूशा जा चुका है तो मार सब्द पर्यायवाची है किसका है वो है option D यानि की अनंग का option D अनंग का जो पर्यायवाची है वो मार है ठीक है मार समर मदन केतन अनंग मनमत मनसिज मनोभव रतिपती मनोज मयन कुसुमसर मकरध्वज इत्यादी कामदेव के पर्यायवाची सब्द है तो आपको बही किलियर हो गए ये बही किसके है ये जो है कामदेव के पर्यायवाची है सब ठीक है दोस्तों तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और उमीद करता हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा हम लोग के दोर जो प्रयास किये जा रहा है वो आपको पसंद आ रहा होगा तो अगर पसंद आ रहा है तो बिलकुल आप लाइक करिए देर न करिए और शेयर जरूर करिएगा शेयर करने के कई माददे में फेस्बूक हो गया वाटस अप हो गया और भी सोशल नेटवरकिंग साइट्स हैं एप हैं जिनके थूँ आप शेयर कर सकते हैं डिरेक्टली आप वीडियो डाउनलोड ना करके सीधे आप शेयर करा दे लिंक शेयर कराईए ठीक है तो आपके मित्रे दोस्तों सभी लोग देख सकते हैं वाँ से आप जिनको शेयर करेंगे और भाई उनको भी फाइदा होगा कि हाँ इस तरीके से सारी वीडियो मिल रहे हैं हमारे चैनल पर चल लही है उनको जो है मिल जाएंगे उनको जो है पढ़ाई में आसानी होगी और ठीक है दोस्तों तो वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं फिर हम अगले वीडियो में